हमारी में क्यारेक्टर लिंडा को उसका हजबन जबर्दस्तिकर एडल विम करने के लिए मजबूर करता है इसके बाद उसकी पूरी लाइफ को वही कंट्रोल कर रहा था क्या आप इससे वह बच पाएगी या हम आज के हमारी मूवी लवलेस जो 2013 की एक हॉल्यूड ट्रू में आप काम कर रही थी उसकी मूवी बहुत ज़्यादा हीट हो चुकी थी अब भी वह बहुत ज़्यादा दुखी है अब इसके बाद यहां पर वह कैसे पहुची इसका फ्लैश्बैक हमें दिखाय जाता है एक दिन लिंडा की मदर घर पर नहीं थी तो सुमिंग पूल के पास लिंडा और उसकी फ्रेंड पैट्सी यह दोनों हैंग आउट कर रहे थे पैट्सी अपने इनर्वेर निकाल लेती है तो लिंडा को पसंद नहीं आता एक साल पहले उसके साथ एक हाथसा हुआ था उसके बाद बहुत ज़्यादा डर कर रहती है उसका एक बॉइफ्रे इन में कुछ तो मिसिंग लग रहा है इनके वास नाशने वाली लटकिया नहीं है पैट्सी बहुत ही फोरवर्ड थी तो जाकर स्टेज पर नाशने लग गए लिंडा ने थोड़ी देर में उसे जॉइन किया यहाँ पर हमारा और एक मेन क्यारेक्टर मुझूद था इसका नाम था चक चक की नजर लिंडा पर पड़ी और सो बहुत ही अच्छी लगती है जगों से कहता है कि तुम दोनों प्रोफेशनली भी डांस कर सकते हो इसके बहुत ही जादा पैसे मिलते हैं लिंडा कहती कि क्या है सचफुश में पॉसिवल भी है लिंडा पुछती कि मुझ से क्वेशन करने लग जाती है यह किसकी बार्ट है किसके साथ जा रही है सब कुछ क्वेशन पूछने के बाद ही उसने लिंडा को बाहर बेजा उसकी मदर बहुत ही ज़्यादा कंसरवेटिव थी यह बार्ट ही एक टाइप से चक और लिंडा की एक डेटी थी मूवीज व बुछता है कि ऐसा क्या हुआ लिंडा ने कहा कि गल्दी से मैं एक साल पहले प्रेग्नेंट हो गई थी मेरी मदर ने मेरे बेबी को और आप्शन के लिए डाल दिया चक के साथ कोई भी रिलेशन्शिप स्टार्ट करने से पहले उसके साथ और रहना चाहती थी चक कहता है क तुमें एक रात मेरी घर पर बिताओगी और आया तुब वही हम करेंगे लिंडा इस पर बहुत असी निनर के बगत चक कहता है कि मैं आर्मी में था क्योंकि लिंडा के फादर भी आर्मी में थे उसने कहा कि आपके पास तो वार की बहुत सारी स्टोरीज होंगी मेरे पास वैसा कुछ भी नहीं है वो सिर्फ उन्हें इंप्रेस करना चाहता था इसके बाद ये दोनों कीचन में गए पैरंस टीवी देख रहे थे तो कीचन में ये दोनों इंटिमेट हो जाते हैं इसके बाद चक लिंडा को मूवी देखने के लिए लेकर जाने वाला था पर उसे घर वो लेकर आता है ये दोनों इंटिमेट हो रहे थे तो लिंडा ने कहा कि मेरी बॉड़ी पर स्कार है उसे थोड़ा सा भी अच्छा नहीं लगता चक कहता है कि तुम जैसी हो वैसी बहुत ही जादा ब्यूटिफुल हो रात में घर आने के लिंडा को जारा लेट हो गया तो उसकी मदर उसे बहुत मार दिया गुसे में उसने घर चोड़ दिया और चक के साथ वो रहने लग गई थी एक दिन चक के आपर बार्टी चल रही थी पार्टी में लिंडा की फ्रेंड पैट्सी भी आई हुई थी वो चक के बास जाती है तो चक ने एडल फिम लगाई ह हुई थी श कुछता है क्या तुम्हें अच्छा नहीं लगता था खर पैट्सी के पास जाने लग गया उसे किस करने लग पैट्सी उपमक्र फेक कर लिंडा के पासा जा जाती है उसे कहा कि वह पर मत जाओ लिंडा नीश ततरीकी की मूवी एक डिन देखी थी चग से कहती हैं कि अँछी लड़किया यह सब नहीं करती हैं यह सब करना नहीं कर ले अब एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे तो इन्होंने शादी कर लिए अब इसके बाद थोटा टाइम गुजर जाता है लिंडा को एक दिन पूली स्टेशन से कॉल आया चक को पकड़ लिया गया था तो इसकी बेल कराने के लिए उसे जाना पड़ा उसने पहले तो इस बात पर विलीव नहीं किया था वो चक से पूछती कि तुमने किया क्या चक ने उसे अल्रेडी बता हुआ था कि उसके काम के बारे में वह कुछ भी क्वेशन नहीं कर सकती लिंडा को लगता था कि चक डांस करने वाली लड़कियों को सप्लाइगर ता पर अब उसे पता चला कि उनके प्रॉस्टूइशन में भी उसका हात है चक ने कहा कि उन्हें हमेशा पैसों की ज़रूत होती है तुम्हें प्रोड़कर करता हूँ कुछ बहुत नहीं है फिल्म के डारेक्टर ने लिंडा को बाहर भेज दिया और चक से कहते हैं कि यह लड़की नहीं चलेगी आज कल लोगों को सब कुछ आर्टिफिशल देखने की आदत पड़ गई है लिंडा को तो डायलोग बोलना भी नहीं आता चक कहता है कि मैं तुम्हें टेमो दिखाता लिंडा और वो जब इंटिमेट होते थे तो एक बार उसने इसे रेकॉर्ड किया था ये टेप देखने के बाद ये दोनों सप्राइस्ट हो जाते है लिंडा को कास्ट करने के लिए रेडियो हो गया नेकसे इन में हम देते हैं कि शुटिंग की स्टार्टिंग हो चुकी थ यहाँ पर इनका इन्वेस्टर आए जिसका नाम था एंथोनी एंथोनी लिंडा से कहता है कि मैंने तुम्हारा काम देखा है तुम्हें एक बहुती बड़ी स्टार बनोगी मेकप करते हो लिंडा के फेस पर ज़रा फ्रेकल्स थे इसे छुपाने की कुशिश की जा दिया च जब हम दोनों सीन में होंगे तो स्लूली स्लूली बाकी की सब चीज़े फेड हो जाएगी मूवी के पहले कुछ सीन शूट होते हैं अगली दिन लिंडा का हिरो के साथ इंटिमेट होने का सीन था इनके स्पॉंसर एंटोनी ने कहा कि अगर लिंडा के पास चग भी होगा त और फिर भी इसकी बात नहीं मानता अगली दिन शूटिंग स्टार्ट हुए और लिंडा के स्किल देखकर सब लोग हेरान हो गए थे लिंडा के सामने हिरो भी फर्स सीन में जादा परफॉंब नहीं कर पाया था यह सब सक्सेस्फूल हुआ और रात में यह सब पार्डी कर इस तरीके से मुवी में तुमारे क्यारेक्टर की डिवलप्मेंट हुई है उसी तरीके से तुम फिल करो लिंडा का बहुत ही अच्छे से फोटो शूट होगा और अपनी फोटो उसे बहुत ही ब्यूटिफुल लगती है इन सब से वह बहुत ही खुश थी मूवी अब हीट हो जाती है और लिंडा के इंटर्यूज वेगरा स्टार्ट होने लग गए लिंडा का अब सपना था कि उसे एक्च्छल मूवी स्टार बनना है लिंडा के पैरेंस को इसके बारे में जब पता चला तो बहुत ज़्यादा दुखी हो गए थे एक दिन इनके प्रावेट में मूवी स्टार बन सकती हो वो इसके लिए उसे हेल्प कर सकता है अब इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत सारे साल गुजर चुक है यह सब काम नहीं कर थी और अब वो एक बुक लिक रही थी बुक लिकने से पहले उसके पब्लिशर ने उसे वह सच बोल रही या छूट इसकी टेस्ट लेने के लिए अब तक जो भी सिचुएशन हमें बताई जा रही थी इसके पैरलल में एक्चुल में लिंडा के साथ क्या हुआ था यह अब हमें पता चलेगा लिंडा के साथ चक ने जब शादी की थी तो उसे हर एक चीज करने के लिए फोर्स करता था एक द लिंडा को रेडी करकर एक क्लब में लेकर गया एक डॉक्टर से बात करने लग गये था उस डॉक्टर को लिंडा बहुत ही पसंद आई थी तो चक ने लिंडा को उसके साथ इंटिमेट होने के लिए जबरदस्ती कि वह लिंडा से प्रोस्टिशन करवाने लग गया था मदर गयती है कि जब मैं 18 साल की थी तब ही प्रेगनट हो गई थी तुमारी सिस्टर को लेकर मुझे इस सोसाइटे में रहना पड़ा था और मुझे बहुत ही जादा तकलिफ हुई थी तुमारे फादर बाद में मिले और उस वज़े से सब कुछ ठीक हो गया था तुमारा ह कुछ रखना चाहिए वह जो भी कहता है तुम्हें करना चाहिए इस बात को लेकर उसकी मदर बहुत ही ज़्यादा स्ट्रीक थी लिंडा बहुत रोती है सिर्फ एक रात के लिए यहाँ पर रहना चाहती थी पर उसकी मदर उसे अलावड नहीं करती है चक का कॉल आया तो मूवी सेट पर रोता हुआ देख सकते हैं सब कुछ उसके साथ जबरदस्ति किया जा रहा था हमने प्रिवेसली देखा था कि लिंडा ने चक को एंतोनी के पास आकर बेटने के लिए मना कर दिया था उस रात चक लिंडा को बहुत मारता है एक दिन लिंडा अपने करने के लिए जबरदस्ति कर रहा है बाहर आकर चक यह सब बाते सुन रहा था तो लिंडा डर कर कहती है कि मैं बहुत ही लखी हूँ कि चक मेरा हस्बंड है एक दिन पार्टी में चक एंतोनी के साथ पैसों को लेकर बात कर रहा था एंतोनी ने कहा कि मैंने ओल्रेडी वेगरा भी बाई कर लिया था एक आतमी उसके कॉंटेक में आया था जिसके साथ मिलकर वो टॉइज वेगरा सेल करकर बहुत सारे पैसे कमाने वाला था जबरदस्ती लिंडा की एक फेक बायोग्राफी लिखना भी वो स्टार्ट करते हैं एंथोनी चक के पास आकर उसके पैस सिर्फ उसके साथ इंटिमेट होना चाहता था इन सब बातों से बहुत ज़्यादा डिस्टाब हो गई थी एक रात घर आने पर अपने पैरंट्स को कॉल लगा दिया उसके फादर कहता है कि मुझे तुम्हारी मूवी के बारे में पता है तुम्हें ये सब करता में देख न उसे एक होटेल रूम में गया और वहां पुरुस का सोदा किया वहां बहुत सारी लोग थे लिंडा को उसने गन लगा कर धंगया सब मिलकर लिंडा को जवरदसी करते एक तरीके से उसे मना करने के लिए उसे सजा दे रहा था ये जब घर बोचे तो लिंडा वहां से भाग हम अब घर ही जा रहे हैं लिंडा डर कर कुछ भी कहा नहीं पाती है पुलिस ओफिसरी लिंडा को आटोग्राफ ले लेता है सुबहा उने पर चग जब सोया हुआ था तब लिंडा वहाँ से भाग गए डारेक्ट लो एंतोनी के पास आए एंतोनी कहता है तुम्हें सिर्फ औ इंडिबेंडन जी सकोगी लिंडा ने उसकी सारी सिचुएशन उसे समझा दिया वो गयती है कि अब मैं और एक मूवी नहीं कर सकती है एंतोनी डिसाइड करता है कि उसे सपोर्ट करेगा उसने उसे रहने के लिए बहुत यह अच्छी से जगा दिया चग लिंडा को हर जग उसके बाद 6 साल गुजर गए थे लिंडा अब अपने बायोग्राफी लिख रही थे उसका हमें घर दिखाया जाता है जिसमें उसका हजबन और एक छोटा सा बेटा था उसे पब्लीचर से कॉल आया था और उसकी स्टोरी अप्रूड हो गई थे लिंडा की हजबन ने कहा क क्या तुम सचमुश में यह सब करना चाहती हो लिंडा कहती कि मेरी स्टोरी के बारे में सबको पता चलना चाहिए लिंडा की फेमस हो गए और इसकी टीवी पर इंटर्यू आती है लिंडा से पूछा जाता है कि जब यह सब चल रहा था तब उसने क्यों आवाज ने लिंडा ने कहा कि मेरे साथ जो भी हुआ उस वक्त में बहुत ही छोटी थी वह एक चीज मेरी पूरी लाइफ डिफाइन नहीं कर सकती यही मैसेज अपने बुक से ओ देना चाहती थी इतने साल लिंडा के बैरेस ने उससे बात नहीं की थी उस इंटर्यू के बाद वो लिं 150 डॉलर्स मिलें उसकी बुक बहुत फेमस हुई थी चक को बाद में हाट अगा कर उसकी डेथ हो गई थी यह मूवी हमें बता कर जाती है कभी कभी हमें लगता है कि हमारे हाथ में कुछ चीज़े नहीं है सब कुछ हमारे साथ बुरा हो रहा है पर फिर भी ओ टाइम निकल जाता है इसके बाद हमारे लाइफ में हम एक पॉजिट्व चेंज ला सकते हैं कभी भी परस्नल ट्रांस्पोर्मेशन के लिए देर नहीं होती है इसके साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको एक्स्प्रेशन अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुझेज लेकर आधा रहता हूं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आपकों दावने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमें के साथ तब तक लिए ठैंक्यू और आप अपने आपका ख्य है लेकिया